iitian trader family में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Tuesday के दिन मार्केट किस प्रकार से काम कर सकता है, Nifty bank Nifty दोनों के इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल क्या होने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा तभी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। अब चलते हैं और आगे बढ़ते हैं, लेकिन अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर लो। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसको भी आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको सभी प्रकार की अपडेट भी मिलती है। साथ में आप हमसे अपने ट्रेड के बारे में डिस्कस कर सकते हो, कोई सवाल है तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हो, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब चलते हैं जो चार्ट है उसके ऊपर। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले Nifty का चार्ट ओपन कर लिया और इसके अंदर आप देख सकते हो कि मार्केट के अंदर कंटिन्यूअसली दो दिन तक यहाँ पे मार्केट के अंदर गैप अप ओपनिंग हुई है, ठीक है, और फिर मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग हुई, यहाँ पे भी गैप अप ओपनिंग हुई और फिर मार्केट के अंदर प्रॉफिट बुकिंग हुई है, ठीक है, मार्केट ऊपर से आया। तो यहाँ पे आपके सामने मैंने बोला था कि ये एक प्रीवियस जो स्विंग हाई है, ठीक है, यहाँ पे स्विंग जो लाइफ हाई है उसका यहाँ पे क्या मिल रहा है, रेजिस्टेंस मिल रहा है, और प्रीवियस स्विंग लाइफ हाई के ऊपर टिकना उतना आसान नहीं होता है। तो यहाँ पे मार्केट क्या कर रहा है, यहाँ से गया तो ये एक तरीके से रिजेक्शन ले रहा है। तो प्राइस हो सकता है कि ये वाली जो ट्रेंड लाइन है उसके पास में आए और फिर ये वापस से, ठीक है, ये एक दूसरा मैं जो चार्ट पैटर्न है इंटरनली वो आपको यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पे इसको आप समझने की कोशिश कीजिएगा। हो सकता है कि मार्केट ये इस प्रकार से ये वाला जो पैटर्न है इसको बना करके फिर ये ऊपर निकले और फिर अपर साइड वाली जो ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ जाए। तो चांसेस ये है कि मार्केट एक बार यहाँ पे आना चाहिए। अब मार्केट की गिरावट के पीछे की वजह है ना, ठीक है, वो कुछ भी हो सकती है, ठीक है। मार्केट के अंदर यूएस की तरफ से भी कोई न्यूज़ आ सकती है, ठीक है, इंडिया की तरफ से भी यहाँ पे आरबीआई की तरफ से न्यूज़ आई है, वो आज आई है, ठीक है। उसके पहले यहाँ पे आप देखोगे कि जो यहाँ पे गिरा था, ठीक है, मार्केट फ्राइडे को, तो फ्राइडे के दिन भी एक न्यूज़ फैली हुई थी, ठीक है, और वो भी मैं आपको बताऊंगा आज न्यूज़ वाले सेक्शन के वीडियो के अंदर। तो ये न्यूज़ कोई भी हो सकती है, लेकिन मार्केट आपको यहाँ पे चार्ट के ऊपर ये दिखा रहा है कि यहाँ पे एक टॉप का रिजेक्शन मिल रहा है जो लाइफ हाई का है, हो सकता है कि डाउन साइड में यहाँ तक ये आए, ठीक है, तो ये चीजें हो सकती हैं। यहाँ पे लाइफ हाई के पास में इसने नेगेटिव कैंडल से पहले शूटिंग स्टार बनाया, दूसरी बार यहाँ पे आप देख सकते हो अगर ये वाली जो रेड कैंडल है और ये ग्रीन कैंडल है इसके कॉम्बिनेशन को तो आप देखोगे तो बियरिश एंगल्फिंग कैंडल बनी है। हालांकि इसका एक्टिवेशन नहीं हुआ अभी, ये जो लो ब्रेकडाउन करेगा तब इसका एक्टिवेशन होगा, तो वो हम देखेंगे, अभी एक्टिवेशन नहीं हुआ है।
तो हो सकता है कि यहाँ पे ये यहाँ से नीचे आए या फिर हो सकता है कि यहाँ से ही ये सपोर्ट लेकर के ऊपर चला जाए। तो ये चीजें हम देखेंगे कि क्या कर सकता है। अपने को पहले प्रिडिक्ट होकर के पूरा डिसीजन नहीं लेना है, प्रिडिक्ट कर सकते हो लेकिन डिसीजन आपको नहीं लेना है, मार्केट को डिसीजन लेने देना है, ठीक है। अब हम यहाँ पे जो Tuesday के दिन मार्केट किस प्रकार से करेगा काम, उसके लेवल मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं थोड़े से लेवल भी हमारे सामने जो है वो आपको लगा करके दिखा देता हूँ ताकि आपको जो मैं बोलूँ तो वो लेवल्स आपको समझ में आए, ठीक है। तो यहाँ पे आ, कल के लिए जो लेवल है वो मैंने लगा दिए हैं, तो इनको भी हम देखते हैं। यहाँ पे लेवल आपके सामने होंगे। अब मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा कि मार्केट के अंदर जो गिरावट हुई थी उसके बाद में यहाँ पे क्लोजिंग देकर के गया। आज मार्केट के अंदर आप देखोगे कि यहाँ पे ओपनिंग होती है गैप अप, उसके बाद में फिर से मार्केट ने पूरा गैप अप फिल किया, वापस हाई की तरफ गया और फिर यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो गई है। तो अगर मैं इसको एक यहाँ से यहाँ तक की गिरावट बोलूं, ये पुल बैक बोलूं, ठीक है, और यहाँ पे ये नीचे के साइड में आया है, तो यहाँ पे आरएसआई को आप देखोगे कि आरएसआई डाइवर्जेंस दिखा रहा है और यहाँ पे हो सकता है कि ये इस तरीके का डबल बॉटम क्रिएट करके वापस ऊपर चला जाए। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि नीचे के अंदर ये वाला जो लेवल है, ठीक है, इस लेवल के नीचे आया तो ये जो लो है पक्का टेस्ट होंगे, ये लो ब्रेक होंगे, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो मैं यहाँ पे आपको लेवल बता देता हूं, आपको ऊपर के अंदर ध्यान रखना है बाईस हजार चार सौ पैंसठ का लेवल, ठीक है। बाईस हजार चार सौ पैंसठ का जो लेवल है, यहाँ कहीं लाइफ ये सॉरी ये जो लास्ट फिफ्टीन मिनट की कैंडल है उसके ऊपर आप देख सकते हो बाईस हजार चार सौ पैंसठ का हाई यहाँ पे है, इसको आपको ध्यान रखना है। और नीचे के अंदर यहाँ पे इसी जोन के अंदर, इसी कैंडल के अंदर यहाँ पे एक लेवल है बाईस हजार चार सौ पैंतालीस का, ठीक है। तो अगर ये बाईस हजार चार सौ पैंतालीस से बाईस हजार चार सौ पैंसठ जो ये दोनों आप मान के चल सकते हो, यहाँ पे पहला अप साइड में ये है, नीचे के साइड में ये है। तो अगर ये नीचे के अंदर आता है तो ये जो लो है, ठीक है, यहाँ पे बाईस हजार चार सौ की तरफ आएगा और एक बार बाईस हजार चार सौ के पास में आकर के हो सकता है कि अप साइड में चला जाए। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर यहाँ पे कंसोलिडेशन करके, ठीक है, बाईस हजार चार सौ के पास में कंसोलिडेशन करके ब्रेकडाउन दिया तो सीधा बाईस हजार तीन सौ पचास की तरफ है वो मार्केट आने वाला है, ठीक है। ये जो लो क्रिएट कर रखे हैं इनकी तरफ मार्केट आ सकता है और इनके नीचे अगर सस्टेन किया तो फिर बाईस हजार तीन सौ पंद्रह और बाईस हजार दो सौ पैंसठ के लेवल है वो नीचे में आपको दिखाएगा। ऊपर के अंदर आपको ध्यान रखना है बाईस हजार चार सौ पैंसठ का जो लेवल है यहाँ पे मार्केट इसके ऊपर निकलता है तो फिर मार्केट के अंदर जो टारगेट है पहला रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा बाईस हजार चार सौ नब्बे का, ठीक है, बाईस हजार चार सौ नब्बे यहाँ कहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि प्रीवियस के अंदर भी यहाँ पे रेजिस्टेंस मिला था, यहाँ पे सपोर्ट मिला था और यहाँ पे आज दिन के अंदर एक बार गया था तो वहां से नीचे आया, तो वहीं पे बाईस हजार चार सौ नब्बे का रेजिस्टेंस मिलेगा। और फिर अगर ये ऊपर के अंदर जाता है, ठीक है, बाईस हजार चार सौ नब्बे के ऊपर जाता है, ये वाला जो एरिया है इसके ऊपर जाता है, तो सीधे ये वाले जो स्विंग है, ठीक है, बाईस हजार चार सौ नब्बे के बाद में बाईस हजार पाँच सौ पच्चीस, बाईस हजार पाँच सौ पचास वो वाली जोन होगी और उसके ऊपर ये जो यहाँ पे स्विंग बने हुए हैं बाईस हजार पाँच सौ पचहत्तर के, बाईस हजार छह सौ पंद्रह, बाईस हजार छह सौ चालीस और बाईस हजार छह सौ पैंसठ के हमारे ऊपर के अंदर रेजिस्टेंस या फिर इनको टारगेट मान सकते हो। काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल होते हैं, तो इनको आपको ध्यान रखना है। हाँ, ये ऐसा नहीं है कि ब्रेक नहीं हो सकते, ब्रेक हो सकते हैं। आपको मार्केट का मूड डिसाइड होने देना है, उसके बाद में मार्केट के अंदर कंसोलिडेशन होने देनी है और उसके बाद में आपको मार्केट काम करता हुआ दिखे तो ही आपके उसके अंदर एंट्री लेनी है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अब हम यहाँ पे जो bank nifty है उसके ऊपर चलते हैं और bank nifty के अंदर आप देखोगे कि इसके अंदर भी यहाँ पे जो अप साइड के अंदर यहाँ पे नेगेटिव कैंडल बनी थी, यहाँ पे एक्टिवेशन हो चुका था, तो धीरे धीरे करके ये मार्केट है वो डाउन साइड के अंदर खिसक रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे चांसेस ये लग रहे हैं कि ये यहाँ पे आना चाहिए, ये जो स्विंग सपोर्ट है इसके पास में आना चाहिए और इसको ब्रेकडाउन देता है तो ये हो सकता है कि डाउन साइड वाली जो ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ भी आए, क्योंकि मार्केट है वो किस तरीके से काम कर रहा है। ये ऊपर गया था तो ये छोटे इंटरनल चैनल के अंदर इस तरीके से गया था, यहाँ पे ये चला चला गया है। अपर साइड वाली ट्रेंड लाइन का भी टारगेट हो चुका है और डाउन साइड के अंदर जो इंटरनल चैनल है उसके पास में भी इसको रेजिस्टेंस मिल रहा है। तो यहाँ पे हो सकता है कि ये धीरे धीरे करके नीचे आए, लेकिन धीरे धीरे करने में नीचे आने में इसको क्या कर सकता है, ये ये हो सकता है कि ये बड़ी वाली जो ट्रेंड लाइन है, ठीक है, ये वाली जो बड़े चार्ट पैटर्न की ट्रेंड लाइन है उसकी तरफ भी आ सकता है, ठीक है, ये इस तरीके से तो उसकी तरफ तरफ भी आएगा। तो ये जैसा ऊपर में ये इस तरीके से पैटर्न बना करके गया था, तो डाउन साइड के अंदर जब आएगा तो ये डाउन साइड में भी कोई ना कोई पैटर्न क्रिएट कर सकता है। यहाँ पे भी आप देखोगे कि कोई स्पेशल इसके अंदर सपोर्ट नहीं है, ये एक काफी अच्छा सपोर्ट एरिया है, तो मुझे यहाँ तक तो ये आता हुआ दिख सकता है। और मैं यहाँ पे अगर इसको 15 मिनट के ऊपर ले जाकर के आपको दिखाऊं तो 15 मिनट पे भी आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी इसके अंदर भी ये जो ट्रेंड लाइन है अप साइड की ये बन गई है 15 मिनट के चार्ट के ऊपर, और अब इसके ऊपर निकलेगा तभी हम इसके अंदर मानेंगे कि थोड़ा सा वापस टर्न जो ट्रेंड है वो शॉर्ट टर्म वाला थोड़ा सा अप साइड में शिफ्ट हो रहा है, ठीक है। डाउन साइड के अंदर आप यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन है वो ड्रॉ कर सकते हो यहाँ से, ठीक है। तो ये हो सकता है कि ये वाला जो चैनल है, ठीक है, इस वाले चैनल के अंदर ये फॉलो करता हुआ यहाँ से नीचे के साइड में भी आ जाए, तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब मैं इसके अंदर जो लेवल है वो आपको बता देता हूँ। डाउन साइड के अंदर जो ये जोन है इसका ध्यान रखना है, तो इसके लेवल भी आपके सामने लगा देता हूँ ताकि आपको वो दिखे, ठीक है। तो यहाँ पे कल के लिए इसके लेवल है, ये आपके सामने लेवल आ गए हैं। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके अंदर क्या ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने लेवल ये डाउन साइड का लेवल हो गया, ये अड़तालीस हजार आठ सौ का लेवल है, ठीक है, अड़तालीस हजार आठ सौ का लेवल है ये वाला, ठीक है। और ऊपर के साइड में आपको ध्यान रखना है ये वाला एरिया, ठीक है। इसकी अगर हम बात करें तो ये है forty eight thousand nine fifty का, ठीक है।
अगर मार्केट ये ऊपर के अंदर निकलता है, इस एरिया के अंदर ओपन होकर के कंसोलिडेशन करके निकलता है, ठीक है, तो ये अपसाइड में ब्रेकआउट होगा और अपसाइड में ब्रेकआउट होगा तो पहला ही रेजिस्टेंस आपको ये वाला मिलेगा जो कि एक बहुत ही पास में है उनचास हजार पच्चीस का, ठीक है, उनचास हजार पच्चीस का ये वाला रेजिस्टेंस मिलेगा और इसके ऊपर ये निकलेगा, ठीक है, तो फिर इसके अंदर ये वाले जो एरिया है, ठीक है, उनचास हजार एक सौ पचास और उनचास हजार दो सौ पचास के जो जोन है वो आपको आते हुए दिखेंगे। और इसके बाद में उनचास हजार तीन सौ पचास, उनचास हजार चार सौ पचास, उनचास हजार पाँच सौ पचास और उनचास हजार छह सौ पचास के जो एरिया हैं ये आते हुए दिखेंगे। हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट के मूवमेंट आपको देखने हैं, ठीक है। डाउन साइड के अंदर अड़तालीस हजार आठ सौ को अगर ब्रेकडाउन देता है तो नीचे के अंदर जो ये लो क्रिएट करके गया है अड़तालीस हजार छह सौ पचहत्तर के, ये जरूर से रिटेस्ट करेगा और इस लो के पास में आकर के हो सकता है कि पुल बैक लेकर के ब्रेकडाउन दे या फिर यहाँ पे रेंज बना करके ब्रेकडाउन दे देगा। तो फिर नीचे के अंदर ये वाला जो एरिया है अड़तालीस हजार पाँच सौ पचास से अड़तालीस हजार चार सौ पचास ये इजीली अचीव करेगा और इसके नीचे टिकता है तो ये अड़तालीस हजार तीन सौ पचास, अड़तालीस हजार चार सौ पच्चीस, अड़तालीस हजार एक सौ पच्चीस के जो जोन है उनकी तरफ भी आ सकता है। हो सकता है कि इस जोन में यहाँ पे ब्रेकडाउन देकर के, ठीक है, जो मैं आपको बोल रहा हूं कि ये, ये वाला जो एरिया है यहाँ पे अगर इसको ब्रेकडाउन देता है और यहाँ पे आ सकता है, तो मैंने आपको बोला है कि यहाँ से पुल बैक लेकर के ब्रेकडाउन दे सकता है या फिर यहाँ पे रेंज बना करके ब्रेकडाउन दे सकता है। तो जरूरी नहीं है कि ब्रेकडाउन नहीं दे, यहाँ पे आने के बाद में कोई पॉजिटिव कैंडलस्टिक बना करके अप साइड में भी जा सकता है। तो देखना होगा कि ये अप साइड में जाता है या फिर डाउन साइड में जाता है, लेवल आपके सामने है, ठीक है। और ऊपर के लेवल अगर हम बात करें तो ऊपर के अंदर यहाँ पे ये ब्रेकआउट होगा और ब्रेकआउट के बाद में यहाँ पे मैंने आपको जो लेवल है वो बता दिए हैं। इन लेवल्स को आपको ध्यान रखना है, अच्छे तरीके से फॉलो करना है, तभी चीजें हैं वो आपको काम करेंगी, ठीक है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डीमैट अकाउंट आपके पास नहीं है तो आप बिल्कुल फ्री में हमारे अंडर में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.